भारतीय सिनेमा के कलाकारों का विदेश तक बोलबाला रहा। सत्तर अस्सी के दशक में दिलीप कुमार, अमिताभ बच्चन, विनोद खन्ना और शत्रुघ्न सिन्हा जैसे बेहतरीन एक्टर का नाम हर किसी के जुबान पर रहता था। उन्हीं में एक नाम मशहूर एक्टर और डायरेक्टर अमोल पालेकर का भी था, जिन्होंने अपने शांत और सहज अभिनय से लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाई और ऑफबीट फिल्मों के स्टार बन गए। 24 नवंबर 1944 को मुंबई में जन्मे अमोल पालेकर का फिल्मी दुनिया में कदम रखने को लेकर एक रोचक किस्सा है। एक लड़की के प्यार में पड़े बैंक क्लर्क ने एक्टिंग शुरू की और बाद में बॉलीवुड के स्टार बने। लड़की के प्यार में बैंक की नौकरी छोड़ बन गए सुपरस्टार। अमोल पालेकर ने मुंबई के मशहूर college J J school of art से बतौर आर्टिस्ट अपने करियर की शुरुआत की। फीस और पेट भरने के लिए पालेकर बच्चों को टाइपिंग सिखाते थे। कॉलेज के दिनों से ही वे पेंटर रहे हैं। बाद में बतौर बैंक क्लर्क उनकी नौकरी लग गई, लेकिन पेंटिंग करना नहीं छोड़ा। वे दिन में जॉब और रात में पेंटिंग करते थे, मगर उनकी पेंटिंग को किसी गैलरी एग्जीबिशन ने स्वीकृति नहीं दी। तब मशहूर पेंटर के एच आरा ने उनके आर्ट के हुनर को न सिर्फ सराहा, बल्कि ताज आर्ट गैलरी में अपनी तारीख अमोल को दी। बाद में एक्टिंग के साथ अमोल पालेकर अपनी पेंटिंग के लिए सुर्खियों में रहे और उनकी पेंटिंग देश विदेश तक एग्जीबिशन में लग चुकी थी। वे पेंटिंग से होने वाली अपनी कमाई सामाजिक कार्यों के लिए डोनेट करते हैं। किस लड़की के प्यार में अमोल पालेकर ने शुरू की थी एक्टिंग? दरअसल बैंक में नौकरी के दौरान अमोल पालेकर का दिल जिस लड़की पर आया था उसका नाम चित्रा था, जो थिएटर की दुनिया से जुड़ी थी। उनके प्यार को पाने के लिए अमोल भी उस राह पर चल पड़े। फिर उन्हें एक्टिंग में मज़ा आने लगा और वह उनके जीवन का हिस्सा बन गई। अमोल को सत्यदेव दुबे ने अपने एक नाटक में कास्ट किया। ये वो मौका था जब उन्हें पहली बार अपनी एक्टिंग दिखाने का मौका मिला था। आगे उन्होंने बैंक की नौकरी छोड़ दी और साल उन्नीस सौ उनहत्तर में चित्रा से शादी कर ली। हालाँकि दोनों का रिश्ता हमेशा के लिए नहीं टिक पाया और साल 2001 में दोनों ने तलाक ले लिया। इसके बाद अमोल ने संध्या गोखले से शादी कर ली। अपने अभिनय से अमोल पालेकर ने लोगों के दिलों पर किया राज। फिलहाल नाटक करने के दौरान फिल्म निर्माता बासु चटर्जी अमोल की एक्टिंग से काफ़ी प्रभावित हुए और उन्हें अपनी फिल्म रजनीगंधा के लिए ऑफर किया। इस फिल्म में अमोल पालेकर के अभिनय ने सिनेमा प्रेमियों के दिल जीत लिए। अमोल को लगातार फिल्मों में काम मिलने लगा और वह लोगों के दिलों पर राज करने लगे। दैनिक भास्कर की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमोल ने अपनी फिल्मी करियर में तकरीबन 40 फिल्में की, लेकिन बतौर हीरो उन्हें सिर्फ गोलमाल के लिए साल में फिल्म फेयर पुरस्कार मिला। उन्होंने रजनीगंधा, छोटी सी बात, घरौंदा और गोलमाल जैसी कई बेहतरीन फिल्मों में काम किया। अमोल पालेकर ने एक्टिंग के साथ फिल्मों में निर्देशन भी किया।
एक्टिंग के अलावा अमोल ने एक निर्देशक के रूप में भी कई फ़िल्मों को डायरेक्ट किया, कुछ टीवी सीरियल्स को डायरेक्ट किया। उनके निर्देशन में बनी पाँच फ़िल्मों को नेशनल अवार्ड मिले। उन्होंने आखिरी बार हिंदी फ़िल्म पहेली का निर्देशन किया था, जिसमें शाहरुख खान और रानी मुखर्जी लीड रोल में थे। यह फ़िल्म ऑस्कर के लिए भी नॉमिनेट हुई थी, मगर पुरस्कार जीतने में असफल नहीं थी। वहीं बतौर एक्टर उन्हें इस साल फ़िल्म गुलमोहर और वेब सीरीज़ फौजी में देखा गया था। कुल मिलाकर अमोल पालेकर सिर्फ़ एक नाम नहीं है, वो एक इंस्टीट्यूट है जो बहुत कुछ सिखाता है।